हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का vivek Mishra trading में। सेमेस्टर हम लोग जिस कंपनी के ऊपर डिस्कस करने वाले हैं Power Finance Corporation Limited है। काफ़ी शानदार डिविडेंड पे करता है, रिटर्न वाइज भी कंपनी बहुत बेहतरीन है। तो इसकी फाइनेंशियल कंडीशन और चार्ट पे कहाँ पे क्या टारगेट लेके चल सकते हैं, कहाँ पे स्टॉप लॉस रखना है, सारी चीज़ें डिस्कस करेंगे। मेरे साथ वीडियो में बने रहिए। जो चैनल पर नए हो चैनल सब्सक्राइब कर लें, नोटिफिकेशन बेल ऑल पर रखें जिससे आने वाले नेक्स्ट अपडेट आपसे मिस ना हो। आप टेलीग्राम पे भी ज्वाइन कर सकते हैं NEWS और डिविडेंड अनाउंसमेंट के लिए, क्वार्टरली अर्निंग रिजल्ट्स के लिए लिंक वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। डिस्कस करते हैं। देखिए दोस्तों, बहुत बेहतरीन इसका डिविडेंड पे आउट रहता है। भले ही शेयर में ज़्यादा मूवमेंट ना देखने को मिले, पर डिविडेंड वाइज कंपनी बेहतरीन हमको देखने को मिली है। तो इस प्रकार से देखा जाए दोस्तों तो एक साल ओल्ड वीडियो पे, पे भी अगर हम लोग व्यू करें तो हम लोगों को देखने को मिलेगा कि प्राइस एक्शन में कुछ इस शेयर में इतना ज़्यादा चेंजेस नहीं देखने को मिलता जितना डिविडेंड के लिए देखने को मिलता है। देखिए, हमेशा जब आता है बड़ा डिविडेंड रहता है, जैसे आठ रुपये का था, फिर क्वार्टर टू के रिजल्ट आए उसके साथ भी डिविडेंड डिक्लेयर किया था, तो इस प्रकार से इसका डिविडेंड रहता है, जबकि ये पिछले एफआई का है। ठीक है, तो हमेशा मतलब डिविडेंड के ऊपर इस कंपनी का ज़्यादा फोकस रहता है। और ऐसा नहीं है कि हम लोगों ने इसको बहुत ऊपर पे डिस्कस किया है, बहुत बिलो बिलो प्राइस पे भी डिस्कस किया है इस शेयर को। तो फिलहाल इसी पे डिस्कस करेंगे कहाँ पे क्या करंट अभी जो पोजीशंस चल रही है, कंपनी में क्या चेंजेस आए हैं, सारी चीज़ों को डिस्कस करते हैं। तो करंटली हम लोग को दोस्तों जो शेयर है वन फिफ्टी सिक्स रुपीज़ के अराउंड trade करता हुआ दिखाई देगा। फरवरी थर्टीन को इसके क्वार्टर थ्री के रिजल्ट्स आ जाएंगे। फाइनेंशियल रेंटल और लीजिंग से मतलब लीजिंग से इसका वर्क रहता है इस पे बेसिकली Power Finance Corporation मतलब पावर के सेक्टर में अर्निंग पर शेयर इसकी बहुत बेहतरीन रहती है, 53.55 का बड़ा सा मार्केट कैपिटल है, डिविडेंड यील्ड का जो परसेंटेज है वो भी बेहतरीन है। प्राइस अर्निंग रेशियो भी इसका 2.8 का देखने को मिल जाता है, जो कि बहुत ही बेहतरीन जगह पे है। इसके चार्ट में अगर नज़र डालेंगे दोस्तों तो इस पे हंड्रेड रुपीज़ तक की भी डिप मिली है और 156 पे आया है, मतलब यहाँ से 50% का इजी रिटर्न भी है और यहाँ पे डिविडेंड की भी बात बहुत बेहतरीन देखने को मिल जाती है। बाकी अभी जो आज की रैली का मुख्य कारण था दोस्तों, वो बेसिकली बहुत ज़्यादा हैवी वॉल्यूम पे इस पे डिलीवरी पे बाइंग आई है। आज का मैं यही NEWS भी चेक कर रहा था तो हर जगह लगभग यही चीज़ मेंशन थी कि बहुत बड़ा वॉल्यूम आज के दिन कंपनी ने जनरेट किया है और उस वजह से जो मूवमेंट है इसकी काफ़ी शानदार रही है। अगर हम लोग दोस्तों इसकी फाइनेंशियल कंडीशन को समझें तो वो भी हम लोगों को सारे नंबर अच्छे पॉजिटिव प्लस में दिखाई देते हैं। जैसे कि मैं आपको बताऊं तो 12 महीने की कंडीशन आप देखेंगे तो 8.93% इसका प्रॉफिट ग्रोथ इंक्रीज हुआ है। सेल ग्रोथ में भी 1.44% की बढ़ोतरी हुई है। 56 परसेंट की इसकी प्रोमोटर्स की होल्डिंग आ जाती है। ऑल टाइम हाई की बात करें दोस्तों तो 193 रुपीस तक शेयर हम लोगों को देखने को मिलता है। बुक वैल्यू की बात करें इसकी 290 है, तो इजी टारगेट आप 300 रुपीस तक लेके चल सकते हैं। और ये जब से मैं बता रहा हूँ, जब जब इसके प्राइस एक सौ दस रुपये तक थे, सौ रुपये के राउंड तक थे। फेस वैल्यू शेयर की 10 है, तो इसमें चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। रिटर्न ऑन इक्विटी भी इसका बहुत शानदार रहता है। क्यू ऑन क्यू बेसिस पे कंपनी का पर प्रॉफिट ग्रोथ जो है वो भी बहुत अच्छा है। एसिड भी इसके अच्छे दिखते हैं। बस और बस क्या चीज़ में दिक्कत आती है इसका जो रिटर्न है। पर यहाँ पे एक चीज़ आपको समझनी पड़ेगी दोस्तों, अगर आप डिविडेंड को भी अगर फॉलो करते हैं, डिविडेंड प्लस रिटर्न पे व्यू रखते हैं, तब ये शेयर काफ़ी शानदार है। मतलब उन लोगों के लिए काफ़ी अच्छा है जो इन्वेस्टर के रूप में देखते हैं, long term व्यू के रूप में देखते हैं। शॉर्ट टर्म ट्रेडिंग व्यू के हिसाब से इसमें रिटर्न जो है उस हिसाब का नहीं मिल पाएगा जिस हिसाब से आपको और दूसरी कंपनियां दे पाएंगी। पर अगर आप लॉन्ग व्यू और लंबे समय के लिए देखते हैं तब ये बहुत बेहतरीन रहेगा, क्योंकि हर जगह से अंडर वैल्यू हम लोगों को इस टाइम पे देखने को मिलेगा। इसका प्राइस जो है वो अंडर वैल्यू है, तो इजी रहेगा लॉन्ग व्यू के लिए होल्ड अगर करके चलते हैं रिटर्न वाइज, क्योंकि यहाँ पे बुक वैल्यू से भी देखिए आपको सही जगह पे मिल जाता है। अच्छा डिविडेंड यील्ड है, healthy dividend pay out company manage कर रही है। बस इसमें लो इंटरेस्ट कवरेज रेशियो रहा है देखने को, और माइट भी कैपिटलाइजिंग इंटरेस्ट कॉस्ट, तो वो भी एक चीज़ हमको देखने को मिली है, पर उससे दिक्कत नहीं है। रिटर्न ऑलरेडी इतने बड़े नंबर पे है। देखिए दोस्तों, और इसका प्रॉफिट मार्जिन भी काफ़ी सुधार हुआ है, जैसे थर्टी प्लस परसेंट अभी हमको देखने को मिलता है। नेट प्रॉफिट में भी 5229 करोड़ के नंबर इंक्रीज हुए हैं। अगर हम लोग दोस्तों सितंबर 2019 से अब तक की जंप देखें तो ऑलमोस्ट हम लोगों को उससे डबल ही देखने को मिल रहा है। तो बहुत बड़ी ग्रोथ यहाँ पे ये जो शेयर है इसमें फाइनेंशियल कंडीशन में देखने को मिलता है। नेट प्रॉफिट में भी उसी तरीके से हमको देखने को डाटा इसका मिलेगा। अगर आप 2011 से 2022 तक का कंपेयर करें दोस्तों तो कोई मुकाबला ही नहीं है, कितना ज़्यादा कंपनी के उसमें ग्रोथ देखने को मिलता है। तो इस प्रकार से दोस्तों काफ़ी बेहतरीन हुआ है इसका ग्रोथ, और ची, बाकी चीज़ों पे ध्यान दे तो बाकी प्रेसिडेंट की होल्डिंग होती है क्योंकि गवर्नमेंट के अंदर है, तो 59.9 परसेंट नाइन नाइन परसेंट मतलब 56 परसेंट के अराउंड जो होल्डिंग है वो अपनी गवर्नमेंट के पास है। फिर उसके बाद फॉरेन की इन्वेस्टर है इसमें 16.82 परसेंट, उसके बाद डोमेस्टिक इन्वेस्टर के परसेंटेज इसमें देखने को मिलते हैं। फिर इसमें 9.95 जो है पब्लिक का देखने को मिलता है। यहाँ पे एक हैरानी की बात है, जबकि ऐसी कंपनियों के अंदर पब्लिक जो इंडिविजुअल लोग होल्ड कर रहे हैं उनको अपने नंबर बढ़ाने चाहिए, उनको long term और इस प्रकार से सोचना चाहिए, ना कि जो कंपनियां अभी जैसे इससे पहले मैंने एक और शेयर डिस्कस किया दोस्तों, अभी मैं आपको उसका दिखाता हूँ, मतलब अब तक वो अपडेट आ गया होगा अगर तो।
इससे पहले हम लोगों ने जैसे साउथ इंडियन बैंक को देखा, ये शेयर बीस रुपये के अराउंड है, तो इसमें बहुत बड़ी परसेंटेज थी जो वो पब्लिक की थी। तो ऐसी कंपनियों में भी मैं मतलब हमेशा बोलता रहता हूँ कि आपको निवेश करना चाहिए जो ज़्यादा सेफर साइड है, ज़्यादा बड़ा रिटर्न आप इस तरीके से देखते हैं, उसमें भी बहुत लंबा व्यू होल्ड करना पड़ता है तब रिटर्न मिलता है। उसी प्रकार से इसमें डिविडेंड भी रहता है, तो ये शेयर थोड़ा ज़्यादा फेवरेबल मैं इनको कहूँगा क्योंकि उसमें आपको प्रॉफिट बुक बुक करने की ज़रूरत नहीं होती और डिविडेंड काफ़ी शानदार मिल जाता है। अब जैसे हम लोग इसका दोस्तों सिर्फ और सिर्फ डाटा देखें इसी साल का, तो हम लोग मतलब इसी एफआई का भी हम लोग काउंट करें तो आपको डी डी जहाँ पे दिख रहा है ये सब डिविडेंड है। और अभी लेटेस्ट की डिविडेंड भी तीन रुपये का था, उससे पहले का दो रुपये पच्चीस पैसे का था, उससे पहले एक रुपये पच्चीस पैसे का था, उससे पहले छः रुपये का डिविडेंड था, फिर उसके बाद दो रुपये पचास पैसे का था। मतलब इस प्रकार से बहुत सारा डिविडेंड इसका मिलता रहता है, हर क्वार्टर पे एक डिविडेंड मिल जाता है। तो इस प्रकार से बहुत शानदार डिविडेंड पे का रहता है। और अगर मैं टारगेट की बात करूं तो इसको, क्योंकि हम लोगों ने बहुत टाइम बाद डिस्कस किया है, इस लेवल के अराउंड डिस्कस किया था, फिर शेयर और फिसल के नीचे गया था, मतलब रेंज मिली और अच्छी खासी वापस से रिकवर हुआ। 147 का टारगेट था, फिर 158 रुपीज़ के अराउंड का था, तो उसका टारगेट अचीव नहीं हुआ। तो लेटेस्ट कॉल जो है वो सब हम लोग जान लेते हैं। सपोर्ट भी मैं इसमें मार्क कर देता हूँ, तो सपोर्ट अराउंड हम लोगों को एक सौ तीस रुपये के अराउंड देखने को मिल जाता है। आप खरीदने के लिए इसकी जो रेंज है long term वाइज ही खरीदिए, तो करंट प्राइस पे भी खरीद सकते हैं, उसकी कोई आ, उसमें नहीं रहता है। बाकी लॉन्ग व्यू पे अगर आप टारगेट देखते हैं तो करंटली जो चार्ट में नज़र आता है वन एट्टी फोर रुपीज़ तक का हम लोगों को देखने को मिलता है। और जो शॉर्ट टर्म व्यू टारगेट देखने को मिलता है वो fifty six, one fifty six rupees तक रहता है। पर यह भी काफ़ी पॉइंट लेवल है, क्योंकि ये जो पॉइंट था दोस्तों, ये अभी जो ब्रेकआउट किया है शेयर ने, ये अपना ऑल टाइम इस ईयर का ऑल टाइम हाई पे है, मतलब एक तरीके से, तो वो काफ़ी शानदार देखने को मिल जाता है। तो अगर इस चीज़ को मेंटेन करके रखता है तो शेयर और ऊपर यहाँ से जाता हुआ दिखाई पड़ेगा। तो उस हिसाब से आप इसमें बड़े टारगेट भी लेके चल सकते हैं, पर long term वाइज ही इस कंपनी में बन के चलिए, अन्यथा वैसे ही रह, इसमें जो दोस्तों जो डिविडेंड वाइज नहीं देखते हैं, देखिए कितने सारे डिविडेंड पेज हैं, तो इस प्रकार से ये काफ़ी बेहतरीन साबित हो सकता है। इसीलिए रिकमेंड रहता है कि बहुत बार लोग पूछते हैं कि जिसमें डिविडेंड अच्छा मिले और बेहतरीन कंपनी रहे, तो उस प्रकार से ये काफ़ी शानदार है। यही टोटल अपडेट हो जाएगा पीएफसी पे। Thanks for watching video, मिलते हैं आपको नेक्स्ट के साथ नेक्स्ट वीडियो में।